चलिए आज बनाते हैं आंवले का तीखा चटपटा अचार। ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। एक बार इस अचार को बनाकर आप पूरे एक साल के लिए स्टोर कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको अचार बनाने से लेकर अचार को स्टोर करने के सारे टिप्स भी बताने वाली हूँ। आप इस वीडियो पर अंत तक ज़रूर बने रहिए। तो चलिए इस अचार को बनाना शुरू करते हैं।
नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए।
फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि आंवले में विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। अगर आप रोज़ाना आंवले का अचार खाते हैं तो आपके विटामिन सी की कमी बहुत जल्दी दूर हो सकती है, जिससे आपकी हड्डियाँ भी काफ़ी मजबूत होगी और आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी और आपका शरीर अंदर से काफ़ी स्ट्रांग होगा। आंवले का अचार बनाने के लिए हमने यहाँ आधा किलो एकदम फ्रेश आंवले छाट कर ले लिए हैं। इस तरह से बड़े-बड़े आंवले हमें लेना है। आंवलों को मैंने अच्छे से धोकर पोंछ कर रख लिया है। चलिए अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। सबसे पहले हम आंवलों को उबालने वाले हैं। मैंने यहाँ एक पतीले में दो गिलास पानी डाल दिया है। अभी हम इसके ऊपर एक छलनी रखेंगे। इसमें अभी हम आंवले डाल देंगे। सारे आंवले मैंने छलनी में डाल दिए हैं। इसे ढक देंगे और ढककर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं, इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए आंवले बहुत अच्छे से उबल चुके हैं, इनकी फांकें अलग निकलना शुरू हो गए हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए जब आंवले इस तरह से अपने आप खुल जाए तभी आप गैस बंद करें। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें एक थाली में निकाल लेंगे और अभी हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। आंवले अभी पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं। अभी हम इनकी फांकें अलग करेंगे और गुठलियों को अलग निकाल लेंगे। देखिए जब हम आंवले को इस तरह से उठाकर उंगली से प्रेस करते हैं तो आंवले की फांकें अपने आप ही अलग निकलना शुरू हो जाती हैं। फटाफट हमने एक आंवले की फांकें अलग कर ली है, गुठली को हटा दिया है। इसे अभी हम एक थाली में रखेंगे और इसे इस तरह से फैला देंगे। इसी तरह से अभी हम सारे आंवलों की फांकें अलग कर लेंगे और गुठलियों को हटा देंगे। आप चाहे तो चाकू की मदद से भी इसे निकाल सकते हैं। अभी मैंने सारे आंवलों की गुठलियाँ अलग निकाल ली है और फांके इस तरह से एक थाली में फैला दी है। अभी हम इसे दो घंटे के लिए धूप में सुखा लेंगे। अगर धूप ना हो तो आप दो घंटे पंखे के नीचे ही इसे रख दीजिए। हमें इसकी नमी को दूर करना है, इन्हें बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है। चलिए जब तक आंवले सूख रहे हैं तब तक हम अचार के लिए मसाला बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ गैस पर एक कढ़ाई रख दी है। इसमें अभी हम दो बड़े चम्मच मोटी वाली सौंफ डालेंगे, एक बड़ा चम्मच मेथी दाना डालेंगे, एक बड़ा चम्मच ज़ीरा डालेंगे, एक छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, एक छोटा चम्मच लौंग डालेंगे। सारी चीज़ों को मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें दो मिनट के लिए भून लेना है। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना है, केवल इनकी नमी को दूर करना है। अचार में जब भी हमें मसाले डालने हो, मसालों को हल्का सा भून कर ही डालें। कच्चे मसाले डालने से इनमें नमी रह सकती है, जिसकी वजह से अचार बहुत बार ख़राब हो जाता है। ये सारी छोटी-छोटी बातें होती हैं, लेकिन इनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
दो से तीन मिनट पूरे हो चुके हैं, मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, इनकी खुशबू आने लगी है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसी कढ़ाई में अभी हम दो बड़े चम्मच सरसों की दाल डालेंगे। ये पीली सरसों की दाल होती है, किसी भी किराना स्टोर में ये बहुत ही आसानी से मिल जाती है। अगर आपको पीली सरसों की दाल ना मिले तो आप अपने घर की राई को हल्का सा भून कर पीस कर भी अचार में मिला सकते हैं। देखिए, एक मिनट भूनने के बाद अब ये सरसों की दाल अच्छे से भून चुकी है। इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसी कढ़ाई में अभी हम आधा कप सरसों का तेल डालेंगे। अगर आपको सरसों का तेल पसंद नहीं है तो आप किसी भी कुकिंग ऑयल में इस अचार को बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में बना हुआ अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तेल को अभी हम एक भाप आने तक गर्म करेंगे। तेल को हमें उबालना नहीं है। अचार में जब भी तेल डालना हो, इसे गर्म करके पूरी तरह से ठंडा करके ही डालें। अभी तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। देखिए इसमें भाप आने लगी है। हमें तेल को इतना ही गर्म करना है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और तेल को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तेल अभी हल्का गुनगुना है, पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है। इसी समय हम इसमें हींग डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। इस तरह से हल्के गुनगुने तेल में ही जब हम हींग डाल देते हैं तो इससे अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अभी हम इस तेल को पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी हमारे मसाले पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं। इसे हम मिक्सर के जार में डालेंगे और हल्का दरदरा सा पीस लेंगे। अगर आपको खड़े मसाले अचार में पसंद हो तो आप इसे मत पीसिए, ऐसे ही खड़े मसाले डाल सकते हैं। इसी में अभी हम आधी सरसों की दाल डालेंगे और आधी बचा कर रख लेंगे। लीजिए हमारे मसाले पीस कर तैयार हो गए हैं। देखिए मैंने इन्हें इस तरह से हल्का दरदरा सा रखा है। अभी दो घंटे पूरे हो चुके हैं। आंवले की फाँकें देखिए इस तरह से सूख चुकी हैं, इनकी नमी निकल चुकी है। इन्हें अभी हम एक कांच के बाउल में निकाल लेंगे। इसमें अभी हम ये पिसा हुआ मसाला डालेंगे। ये पीली सरसों की दाल डालेंगे जो हमने बचा कर रखी थी। एक छोटा चम्मच कलौंजी डालेंगे। एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी की जगह गुड़ भी आप डाल सकते हैं। इससे अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा अचार पसंद हो तो आप इसकी मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। इसमें एक छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे। दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हो तो आप डालिए। मैं यहाँ नॉर्मल वाली लाल मिर्ची डाल रही हूँ। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। दो बड़े चम्मच नमक डालेंगे। नमक की जगह आप सेंधा नमक से भी इस अचार को बना सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। फ्रेंड्स, मैं आंवले का अचार इस तरीके से बना रही हूँ। आप आंवले का अचार कैसे बनाते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। अभी हम इसमें ये सरसों का तेल डालेंगे। तेल डालते समय इस बात का ध्यान रखें कि तेल पूरी तरह से ठंडा हो जाना चाहिए। इसे अच्छे से मिला देंगे। देखिए, अभी इसे मिलाते समय ही इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है और खुशबू भी बहुत ही प्यारी आ रही है। वैसे तो अभी हमारा आंवले का अचार बनकर तैयार है। आप चाहे तो इसे अभी खाना शुरू कर सकते हैं, लेकिन अचार खाने का सही मज़ा अचार के सॉफ्ट होने के बाद ही होता है।
मैं इसे ढककर पाँच से छः घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ रही हूँ। आप चाहे तो एक दिन इसे ऐसे ही छोड़ दें। पाँच से छः घंटे पूरे हो चुके हैं। हमारा आंवले का तीखा चटपटा अचार बनके तैयार है। चलिए इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप इसे रोटी, पराठा या स्नैक्स के साथ भी खा सकते हैं। इस अचार को आप पूरे एक साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो आइए जानते हैं अचार स्टोर कैसे किया जाता है। अचार स्टोर करने के लिए आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले सकते हैं, लेकिन कांच या सिरेमिक का कंटेनर सबसे बेस्ट होता है। मैंने यहाँ ये कांच का जार ले लिया है। इसे अच्छे से धोकर पोंछकर पूरी तरह से ड्राई कर लिया है। अभी इसमें अचार भरेंगे। एक बात का ध्यान रखें, अचार भरने के बाद कंटेनर में थोड़ी सी जगह हमेशा रहनी चाहिए। अचार कंटेनर के गर्दन तक आपको बिल्कुल भी नहीं भरना है। अचार के कंटेनर के ऊपर ये जो मसाला लग जाता है, इसे साफ कपड़े से या टिश्यू पेपर से पोंछते रहें ताकि इसमें फंगस लगकर अचार ख़राब ना हो। अचार के कंटेनर का ये जो ढक्कन होता है, इसे भी अच्छे से साफ़ करके ही यूज़ करें। अचार निकालने के लिए हमेशा सूखे और साफ़ चम्मच का ही यूज़ करें। अचार के कंटेनर में से जब भी तेल ख़त्म हो जाए तो थोड़ा सा तेल फिर से गर्म करके पूरी तरह से ठंडा करके अचार में मिलाएं। अचार को हमेशा तेल में डुबो कर रखें। हमने ये अचार आज ही बनाया है, इसीलिए इसमें तेल ऊपर नहीं आया है। एक दो दिन में जब ये अचार पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा तो तेल ऊपर आ जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि इसमें तेल कम है तो इसमें थोड़ा सा तेल और मिला सकते हैं। अचार के कंटेनर को हमेशा सूखी और साफ जगह पर ही रखें। इसे नमी से बचाए रखें और इसकी साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। इस तरह से अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो आपके हाथों से बना हुआ अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा, सालों साल अच्छा रहेगा। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। नमस्ते।